Hello friends, welcome to learning upfront investing. दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुछ ऐसे स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स और high sales growth, high profit growth वाले chemical stocks लेके आए हैं जिनमें आप लॉन्ग टर्म के लिए सिप स्टार्ट कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों, आप हर महीने रेगुलरली अपना थोड़ा-थोड़ा अमाउंट यहाँ पे इन्वेस्ट करके चल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इन सभी स्टॉक्स के फंडामेंटल्स काफी स्ट्रांग हैं, बिजनेस काफी स्ट्रांग है, तो आने वाले समय में लॉन्ग टर्म में यानी कि आज से पांच साल दस साल में ये आपको high C A G R returns provide करने का पूरा पूरा क्षमता रखता है। तो दोस्तों इन सभी स्टॉक्स का आज हम डिटेल टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे और साथ ही साथ इनके बिजनेस मॉडल को भी स्टडी करेंगे। तो फ्रेंड्स बने रहिए हमारे वीडियो में एंड तक, और अगर आपके पास समय की कमी है तो आप वीडियो को 1.5x की स्पीड से देख सकते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, ये कोई बाइंग या सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है, ये वीडियो हम सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बना रहे हैं। अगर आप किसी स्टॉक को खरीदना या बेचना चाहते हैं तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर लें। तो हमारा आज का पहला स्टॉक है सोलर इंडस्ट्रीज इंडिया लिमिटेड। दोस्तों इस कंपनी की मेरे को सबसे खास बात यह लगती है कि इसमें हाई मोटेड बिजनेस है, यानी कि दूसरे प्लेयर्स यहाँ पे आसानी से एंटर नहीं कर सकते। बहुत हाईली रेगुलेटेड बिजनेस में ये काम करती है, क्योंकि दोस्तों एक्सप्लोजिव बनाने वाली कंपनीज को लाइसेंस इतनी आसानी से नहीं दिया जाता है, बहुत लंबा प्रोसेस होता है और यही कहीं ना कहीं इसका मोटेड एडवांटेज बन जाता है। दोस्तों अगर हम इसकी बिजनेस मॉडल की डिटेल में बात करें तो ये इंडियन आर्मी के लिए भी एक्सप्लोजिव बनाता है, उनके लिए हैंड ग्रेनेड्स वगैरह जो भी उनको एक्सप्लोजिव मटेरियल की ज़रूरत होती है वो सब ये प्रोवाइड करके देता है। यानी कि इंडियन आर्मी इसका एक बहुत बड़ा क्लाइंट है। और दोस्तों इंडिया ही नहीं, ये देश विदेश में भी काम करती है और कुछ कंट्रीज के नाम आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो ऑल इन ऑल इसका बिजनेस बहुत यूनिक है, मोटेड है और पूरे देश में फैला हुआ है। और देश ही नहीं दोस्तों, विदेशों में भी, यानी कि ऑल ओवर द वर्ल्ड इसका अच्छा खासा बिजनेस एस्टेब्लिश्ड है। और दोस्तों इसके जो प्रोडक्ट्स हैं, जो एक्सप्लोजिव्स हैं, वो माइनिंग में भी यूज होते हैं। और दोस्तों इसकी दूसरी सबसे बड़ी खास बात यह है कि ये स्टॉक काफी कंसिस्टेंट मोशन में चलता है और अगर इसका कॉमन पैटर्न ऑब्जर्व करें तो ये ऊपर जाता है और फिर धीरे-धीरे कंसोलिडेट करता है, अप अपवर्ड्स यानी कि एक ब्रेकआउट देता है और फिर से कंसोलिडेशन। और यहाँ पे भी इसका सेम पैटर्न देखने को मिल रहा है। यहाँ पे इसने एक ब्रेकआउट दिया और फिर से यहाँ पे धीरे-धीरे कंसोलिडेशन फेज में ये जा रहा है। अगर सपोर्ट लेवल्स की बात करें दोस्तों तो 4000 पे इसका बहुत स्ट्रॉन्ग टेक्निकल सपोर्ट देखने को मिलता है और 4000 एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है। तो अगर ये 4000 के आसपास आपको कहीं मिलता है तो आपको धीरे-धीरे अपने पोर्टफोलियो में एक्यूमुलेट करके चलना चाहिए। तो फ्रेंड्स इस स्टॉक को आप अपनी वॉच लिस्ट में ज़रूर रखें।
और दोस्तों, अगर मार्केट कैपिटल की बात करें तो 38,900 करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटल है और करंट प्राइस इसका 4,295 रुपीस है। आरओसीई काफ़ी स्ट्रांग है एट 25.4 परसेंट और रिटर्न ऑन इक्विटी भी 25.3 परसेंट का देखने को मिलता है। साथ ही साथ प्रमोटर की होल्डिंग देखें तो 73.2 परसेंट की प्रमोटर की होल्डिंग यहाँ पे देखने को मिलती है। और दोस्तों, अगर इसका प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को देखा जाए तो वो भी काफ़ी इंप्रेसिव देखने को मिलती है। अगर हम सेल्स चार्ट की बात करें तो मार्च 2017 से लेके लास्ट यानी कि करंट ईयर तक 1580 करोड़ से बढ़ते बढ़ते इसकी सेल्स हो गई है 5517 crore. And if we check operating profit तो 324 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 1023 करोड़ पे पहुंच चुके हैं। तो सेल्स ग्रोथ काफ़ी कंसिस्टेंट है, काफ़ी स्ट्रांग है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी काफ़ी इंप्रेसिव रेट से ग्रो कर रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पे कोविड की वजह से थोड़ा डेंट देखने को मिला है, बट ओवरऑल इसने कमबैक काफ़ी स्ट्रांग की है और उसके बाद इसने पीछे मुड़ के नहीं देखा है। और अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो वहां पे भी ऑलमोस्ट सेम पैटर्न हमको देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों, fundamental wise, business model wise मुझे ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी इंप्रेसिव लगता है। So let's check out our next stock now, but before that अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा के ऑल पे जरूर क्लिक करें और वीडियो को लाइक भी करें। तो दोस्तों, हमारा नेक्स्ट स्टॉक है दीपक नाइट्राइट लिमिटेड। दोस्तों, आजकल ये काफ़ी अच्छी बाइंग लेवल पे स्टॉक अवेलेबल है और अगर हम इसके लेवल्स की बात करें तो यहाँ पे एक 2000 के आसपास इसका एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था जो इसने ब्रेक कर दिया है। उसके बाद 1900 के आसपास भी इसका एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों, करंट प्राइस भी इसका बहुत अच्छा बाइंग प्राइस है। अगर हम आरएसआई लेवल को देखें तो लगभग 35 के आसपास इसका आरएसआई ट्रेड कर रहा है। तो दोस्तों, इस स्टॉक को आप अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके चल सकते हैं और धीरे-धीरे आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके चल सकते हैं। और दोस्तों, चाहे तो आप इसके रिजल्ट्स का वेट भी कर सकते हैं, क्योंकि रिजल्ट से पहले स्टॉक थोड़े से वॉलेटाइल नेचर के होते हैं, तो हो सकता है रिजल्ट्स के बाद आपको ये एक अच्छे इवन बेटर प्राइस पॉइंट पे अवेलेबल हो जाए। लेकिन दोस्तों, वो तो समय ही बताएगा, बट फिलहाल मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि यहाँ पे भी अगर इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए बाय करके चला जाए तो भी कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। सो दोस्तों, अगर हम मार्केट कैपिटल की बात करें तो 26,000 करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटल है और अभी 1932 रुपीस के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। ऑल टाइम हाई की बात करें तो 2690 रुपीस का इसका ऑल टाइम हाई है और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 44.5% और रिटर्न ऑन इक्विटी 37.4%। तो दोस्तों, फंडामेंटल वाइज बहुत स्ट्रांग है। प्रमोटर होल्डिंग्स 45.7 है और पीईजी रेशो 0.33 है। तो दोस्तों, अगर आप पीईजी रेशो को ट्रैक करके स्टॉक लेते हैं तो according to PEG ratio stock clearly अभी अंडर वैल्यूड है। और अगर हम 200 डे मूविंग एवरेज को चेक करें तो ये 2075 के आसपास आती है, तो क्लियरली यहाँ से भी अभी हमको काफ़ी अच्छा डिस्काउंट स्टॉक में देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों अगर प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को देखें तो इसकी सेल्स मार्च 2018 से लेके अब तक 1651 करोड़ से बढ़ते बढ़ते पहुंच चुकी है 6802 करोड़। और अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट को देखें तो वो भी काफ़ी कंसिस्टेंटली ग्रो कर रहे हैं, 204 करोड़ से बढ़ते बढ़ते हो गए हैं 1607 करोड़। और दोस्तों यहाँ पे कोविड का भी कोई खास इफेक्ट देखने को नहीं मिल रहा है। And if we check the net profit growth तो यहाँ पे भी हमको सेम पैटर्न देखने को मिल रहा है एज इन ऑपरेटिंग प्रॉफिट। तो इसका नेट प्रॉफिट और ऑपरेटिंग प्रॉफिट दोनों काफी कंसिस्टेंटली ग्रो हो रहे हैं, लेकिन due to market sentiments stock अभी करेक्शन फेज में है। और दोस्तों यही समय होता है अच्छे वैल्यूज पे अच्छे स्टॉक को खरीदने का। और दोस्तों ये अपनी कैटेगरी में लीडर है। अगर हम इसके बिजनेस मॉडल की बात करें तो ये organic, inorganic, fine and speciality chemical चार वर्टिकल्स में ऑपरेट करता है और चारों में इसने अच्छा खासा बिजनेस अपना एस्टेब्लिश किया हुआ है। और दोस्तों सोडियम नाइट्राइट में ये एक लीडर स्टॉक है और जहां से इसका लगभग 75% के आसपास का रेवेन्यू जनरेट ये करता है। और दोस्तों अगर इसके बिजनेस की हम ओवरऑल सेल्स ग्रोथ देखें तो लास्ट फाइव इयर्स में इसने शानदार 38% की सेल्स ग्रोथ क्लॉक की है, वहीं लास्ट थ्री इयर्स में 36%। और अगर हम कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो लास्ट फाइव इयर्स में 87% और लास्ट थ्री इयर्स में 82% की कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ इसने क्लॉक की है। और दोस्तों अगर हम स्टॉक प्राइस सीएजीआर चेक करें तो लास्ट टेन इयर्स में फ्रेंड्स इसने 54% के सीएजीआर से रिटर्न्स बना के दिए हैं। और दोस्तों 54% का सीएजीआर बहुत हाई रिटर्न्स माने जाते हैं। And if you talk of last five years तो 46% के सीएजीआर से इसने रिटर्न्स बना के दिए हैं और लास्ट थ्री इयर्स में 70% के सीएजीआर से इसने रिटर्न बना के दिए हैं। और अभी ये अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 35% के आसपास के डिस्काउंटेड वैल्यू पे अवेलेबल है। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स इस स्टॉक अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके जरूर चलें। So friends our next stock is Alkyl Amines Chemicals Limited. दोस्तों ये अमाइन सेगमेंट में एक लीडर स्टॉक है और अभी हमको ऑल टाइम हाई से अच्छे खासे डिस्काउंटेड वैल्यूएशंस पे अवेलेबल है। इसमें भी लगभग 40% का डिस्काउंट ऑल टाइम हाई से अभी अवेलेबल है। और अगर लेवल्स की बात करें तो 2729 पे आज इसने क्लोजिंग दी है और धीरे धीरे साइडवेज मूव ये दिखा रहा है। तो दोस्तों यहां से भी हर गिरावट एक बेहतरीन इन्वेस्टमेंट मौका बनेगी, क्योंकि बिजनेस मॉडल में कोई भी वीकनेस यहाँ पे देखने को नहीं मिलती है। और दोस्तों एक लीडर स्टॉक होने के बावजूद इसका मार्केट कैपिटल ओनली 13 करोड़ के आसपास है।
आप देख सकते हैं 13,951 करोड़ का मार्केट कैपिटल है और करंट प्राइस इसका देखें तो 2730 के आसपास ही अभी ट्रेड कर रहा है। And if we check the all time high value तो 3800 का इसने ऑल टाइम हाई क्लॉक किया है। और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो 33 परसेंट है, रिटर्न ऑन इक्विटी 25.2 परसेंट है। और दोस्तों अगर प्रमोटर होल्डिंग्स की बात करें तो 72 परसेंट का स्टेक यहाँ पे प्रमोटर्स के पास है। And if we talk of 200 day moving average price तो it comes out to be somewhere around 2893 rupees and currently it is trading even below its 200 DMA average value. तो दोस्तों अगर आपका नजरिया लॉन्ग टर्म का है तो इस स्टॉक को आप अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके चल सकते हैं और धीरे धीरे हर गिरावट पे यहाँ पे एक बेहतरीन इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी आपके लिए बनेगी। दोस्तों अगर हम इसके प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट देखें तो वो भी काफ़ी कंसिस्टेंटली ग्रो कर रहे हैं। आप देख सकते हैं मार्च 2017 इसकी सेल्स ग्रोथ 501 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 1543 करोड़ पे पहुंच चुकी है। तो दोस्तों अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो 95 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 327 करोड़ पे पहुंच चुकी है। और अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो 50 करोड़ से बढ़ते बढ़ते यहाँ पे 225 करोड़ पे इसके नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट पहुंच चुके हैं। दोस्तों अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पे थोड़े से मार्जिन गिरते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म की अप्रोच देखें तो वो अभी भी काफी स्ट्रांग और पॉजिटिव हमको नजर आ रही है। So let's move on to our next stock now. लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा के ऑल पे जरूर क्लिक करें। So our next stock is Clean Science and Technology Limited. दोस्तों ये स्टॉक भी अभी ऊपर से काफी अच्छे डिस्काउंटेड वैल्यू पे हमको अवेलेबल है। आज इसने 1438 के आसपास की क्लोजिंग दी है। और दोस्तों अगर इसके बिजनेस लेवल की बात करें तो ये ग्लोबली एक well known chemical manufacturing company है और स्पेशलिटी chemical मैन्युफैक्चर करती है। और इसके कुछ लीडिंग स्पेशलिटी परफॉर्मेंस केमिकल्स की बात करें तो वो है M E H U, B H K and A P. और अदर देन दिस ये ग्लाइकॉल और डी सी सी मैन्युफैक्चर करती है। और दोस्तों इसकी खास बात यह है कि परफॉर्मेंस chemical से इसका 70% रेवेन्यू जनरेट होता है और परफॉर्मेंस chemical किसी भी प्रोडक्ट के लिए मैन्युफैक्चरिंग एंड फिनिशिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं और वहीं से इसका मेजॉरिटी ऑफ रेवेन्यू आता है। तो दोस्तों ये इसकी काफी स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ है। और नेक्स्ट अगर हम और वर्टिकल्स की बात करें तो फार्मा एंड एग्रोकेमिकल से इसका 17% रेवेन्यू आता है और एफ प्रोडक्ट्स में जो chemical यूज, यूज होते हैं वहां से इसका ऑलमोस्ट 12% रेवेन्यू आता है। और दोस्तों सबसे मेन बात, as the name indicates, clean science, यानी कि ये इको फ्रेंडली प्रोसेस फॉलो करके अपने प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करती है। और अगर इसके प्रोडक्ट्स की एप्लीकेशंस की बात करें तो दोस्तों बहुत डाइवर्सिफाइड फील्ड में ये यूज होते हैं, जैसे कि टेक्सटाइल्स में, एफएमसीजी में, एग्रीकल्चर में, personal care and pharma etcetera. और दोस्तों अगर हम जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो ये चाइना में, यूरोप में, USA, Korea, Taiwan, Japan etcetera बड़ी-बड़ी कंपनीज में इसकी प्रेजेंस है। तो all in all business model इसका काफ़ी स्ट्रांग हमको नजर आ रहा है और ऊपर से ये अभी काफ़ी अच्छे खासे डिस्काउंटेड प्राइस पे हमको अवेलेबल है। दोस्तों अगर इसकी मार्केट कैपिटल की बात करें तो लगभग 15,000 करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटल है and currently it is trading at 1443 and all time high price is 2588 rupees. तो क्लियरली लगभग 40% का डिस्काउंट यहाँ पे हमको देखने को मिल रहा है। अगर हम फंडामेंटल्स लेवल की बात करें तो फंडामेंटल्स भी इसके काफ़ी स्ट्रांग है। Return on capital employed comes out to be somewhere around 46.6% और रिटर्न ऑन इक्विटी ऑलमोस्ट 35% का देखने को मिलता है, जो काफ़ी स्ट्रांग है। और अगर हम प्रमोटर होल्डिंग्स की बात करें तो लगभग 78% की स्टेक यहाँ पे प्रमोटर्स के पास है। और दोस्तों अगर हम इसका 200 डे मूविंग एवरेज चेक करें तो 1667 रुपीज़ का इसका 200 डे मूविंग एवरेज है और करंट प्राइस इसका 1443 रुपीज़ है। तो क्लियरली ये अपने 200 डे मूविंग एवरेज प्राइस से भी अभी डिस्काउंटेड वैल्यूएशंस पे ट्रेड कर रहा है। और अगर हम इसकी सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो काफ़ी इंप्रेसिव है। सेल्स की बात करें तो मार्च 2018 से लेके अब तक इसकी सेल्स 241 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 867 करोड़ पे पहुंच चुकी है। And if we discuss about operating profit तो यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी 73 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 349 करोड़ पे पहुंच चुके हैं और ग्रोथ काफ़ी कंसिस्टेंट है। और दोस्तों अगर हम इसका नेट प्रॉफिट चेक करें तो 49 करोड़ से बढ़ते बढ़ते हो चुका है 259 करोड़। और दोस्तों अगर इसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो लगभग 40% के रेंज में इसके प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन रहते हैं, जो काफ़ी स्ट्रांग माने जाते हैं। और दोस्तों अगर इसकी सेल्स ग्रोथ परसेंटेज वाइज देखें तो लास्ट 5 इयर्स में इसने 29% की सेल्स ग्रोथ क्लॉक की है, लास्ट 3 इयर्स में 20% की। और अगर हम कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो लास्ट 5 इयर्स में 37%, लास्ट 3 इयर्स में 33%। तो दोस्तों आप देख सकते हैं सेल्स और प्रॉफिट इसके बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन ड्यू टू मार्केट सेंटिमेंट्स अभी स्टॉक गिरावट में हमको देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे करंट लेवल्स पे भी आप खरीदारी करके चल सकते हैं और यहाँ पे एवरी डिप पे आप धीरे धीरे अपने पोर्टफोलियो में इसको ऐड करके चल सकते हैं। फ्रेंड्स, इन सभी स्टॉक्स में आप सिप भी कर सकते हैं, यानी कि जैसे ही आपकी सैलरी आती है आप वहाँ पे धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। तो दोस्तों, इससे पहले के कुछ वीडियोस आपकी स्क्रीन पे नजर आ रहे होंगे, आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं, वहां पे भी हमने बहुत इंपॉर्टेंट स्टॉक्स कवर किए हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and thank you for watching this video.